पूरा मामला चिरगा पहाडी चुंगी का है बता दें कि यहाँ पर एक शक्स ने खुदकुशी कर ली है संदिक्त प्रस्तित्यों में शम बिला है खुदकुशी है या खत्या इस वाद की जाच की जा रही है बताया जा रहा है कि पत्नी घरेलू विबात के चलते अपने माई के बच्चों के साथ गई हुई थी लेकिन पत्नी का माई का पास में ही था इसी वज़े से वो जानवरों की देखभाल दूद निकालने के लिए रोज घर आय जाये करती थी लेकिन जब वो सुभा पहुँच रही तो पत्नी की बात नहीं हुई फोन से चौप जा रहा था तभी रोज की तरह शाम को घर आई और अपने पती को मिर्ट अवस्था में देखकर डंग रह गई सारे मौलेवासी खटे वे पुलिस को सूचना दी पुलिस मौके पर पहुँच रही है इस पूरे मामले की चानबीन की जा रही है मौत का कारण अभी तक इस परश नहीं हो पाया है मौरानीपुर के ग्राम परच्वारा निवासी देड़ दरजन यूफको ने रेल्वी लाइन पर SKS इंफ्रा कंपनी के द्वारा सिक्योर्टी के पत पर रखा था तेहराका से मौरानीपुर लाइन पर काम जबकि मजदूरी तीन महिने से नहीं मिली है ठेकेदार पता नहीं कहां गुम हो गया है फोन पर बात नहीं हो रही है ठेकेदार के दरा निवारी में तनार प्रशासी कर्वचारी के पास भीजा गया वो तन्खा नहीं देरा लगबग 20 लड़कों की पती महिने की तन्खा 9000 उपए के हिसाब से है किसी भी सेक्योर्टी गार के पास पैसा नहीं पहुचा है जिसकी लगातार बात उठ रही है हम लोग कहा जाए किस कंपणी में काम कर रहे हैं जेदे लगी इतने समय से आप लोग काम कर रहे हैं मार्च टी महीने से लगे हैं मार्च अपैल माई जहां से में गर्गी का टांडव वर गरार है मंगलवार को 47.2 जिग्री से तापमान के साथ जहां से प्रदीश का सबसे गर्म शेहर बन गया ये 2020 के बाद मई में पहली बार है जब तापमान 47 जिग्री को पार कर गया है मौसम भाग ने लूग को लेकर रहे डिलोड जारी किया है मौसम भाग ने अगले चार दिनों तक तीवर गर्मी का नुमान लगाया मौसम भाग के मताबिक वर्ष्य में शोप की चलते जहां से सही पूरे बंदिल खड़ में लूग का प्रकुप जारी रहेगा सांडिला जो आ रहे है कंटेनर और मौपेट की मरगा मोड पर टकर हुई जिसके बाद कंटेनर ने तीनों को पुचल दिया हांसे में दो लोगों ही मौके पर ही मौत होगे जपी तीसरे ने सीसी पहुचते ही दम तोड़ दिया सांडी ठाने के संजौालपुर निवासी, 50 वर्षे मली खान पुतर च्रेथ राम, हरपालपुर ठाने के बरसुया निवासी 45 वर्षे लला भायव पुतर छोटे लाल, हरपालपुर कस्वा निवासी 45, राम नंगल पुतर दियाल, वो पेड़ से मनलावा से कनाव जा रहे यहां पर एक ट्रक जो की कन्व से संडीला जा रहा था ता तीर लोग मोटर साइकल सवाद मगराह गाउं से निकल रहे थे इसमें पर ट्रक की इनकी भी स्ट्रककर हो गई इसे मौकिया पर ही मोटर साइकल जवाद तीनों वेक्तों की और मुर्थी हो गई इसमें अस्थानी पुलिस अत्त काल मोकुर पहुची और इसमें सोग अपजी मिलेकर पंचा एतना में पुस्पार्टम की करवाई कराई जा रही है इसमें ट्रक को पकड़ लिया गया है और इसमें पुलिस जारा विधी करवाई की जा अरजक तत्वों ने चिनावी महोल बिगारने की कोशिश की है ब्राहमल श्रत्री बनियों को गाली देने का आरूप लगा गाली बाज अरजक तत्व का सोशल मीडिया पर विज्जे होते इसी के साथ वारल हो रहा है वारल विडियो की चैनल पुष्ची नहीं करता मदान की दिन स्थानी बूत पर दंगा और बवाल करने का स्थानी लोगों ने आरूप लगाया घमकी बाज अरजक तत्व पर पर कारवाई की मांग की है सिर्सिया थानशित्र के मादों को चुराहे काई कुरा मामला है हमारे ग्राम सभा में स्रफुरत relax का लड़का मुण गाली दिया रहा है उसमें ना कोई वह है बता樹 भाउन को टार्वट किए जाएं गाली दिया रहा है उस Iímt इसलिए हम लोग entities देख रहा है है सब लोग 20-25 की संख्या में चाथने पर πüy pen वांडे Kevin नहीं किवा लेकिन फिर भी ठाकुर बावन को टार्गेट किया रहा है ये गलत बात है ना जी बिल्कुल चुनाव महुल को खराप किया रहा है और हम आपस में मद्भेद किया रहा है और बवाल करने की पूरी-पूरी साजिस है अरूपी को जमाना दिये जाने की सुष्चा से डॉक्टर भढ़ा गई डॉक्टर्स ने शेत्र में जरूस निकाल कर आरूपी को एम्स से बरखास करने के साथ दुबारा सी गिरफतार कर जेल भीशने की बांग की है मांगी पूरी नहीं होने तक डॉक्टर्स ने हरताल कर अपने आंदुरून को जारी रखने का एलान किया और जो एम्स प्रसाशन से कंसर्ण है इसमें एक जोईन मीटिंग विकल लिए डियर्टर एम्स वेडम के साथ और अनुग प्रसाशनिक लोगा उनको साथ मीटिंग कर ली गई है और सेक्र सभी समुष्चाओं का वहाँ पर समधान विधिक निकाला जाएगा प्रसाशन ने लिए जैसा उनका कहना था लेकिन उनके दोरा कमिटी बना दे गे थी सस्पेंशन ओर रिशू कर दिया गया था कुछ उनकी डिमांड से जो एम्स प्रसाशन से है उसका टर्मिनेशन को लेकर है अपनी सेट्टी और सेक्यूर्टी शारधाम के लिए ऑनलाइन पंजीकरण की तारीक से फर्जिवारा करने वालों के खलाब पुलिस सक्त हो गई है पुलिस ने शिकायट के आधार पर चार मुकद में दर्ज करने के बाद दो टूर आपरीटर्स को दिली हर द्वार से गरफतार कर लिया दो टूर आपरीटर अभी भी पुलिस की रड़ार पर है जिनकी गरफतारी के लिए पुलिस टीम रिशी केज से संबन्दी धिकानों पर रवाना की गई SSP अजर सिंग ने बताया कि CEO संदीप नेगी और कोटवाल शंकर सिंग बिश के नतित में चारधाम यात्रा पर आने वाले श्रधालों के पंजिकरन के चेकिंग लगातार की जा रही है चेकिंग में ऑनलाइन पंजिकरन की तारिक में फरजी वारा पाया गया है जरधालों के शकायत पर पुलिस ने चारध टूर आपरीटर के खलाफ में दरज किया जिन बिसे दो टूर आपरीटर को पुलिस ने दिली और लिद्वार से गिरपतार करिया है बिश्रे दालों के संग्खेशन नहीं हो पारा है इसको देखते हुए कुछ ट्रेवल एजेंट्स अब जो प्रकाश में हमारे चेकिंग में आए कि कुछ ऐसे गुरूप साय थे बाहर के जिनकी ट्रेवल डिट रेज्टेशन मही महिने मनाओं के जून में थी जुलाई में थी और उसको फॉर्स तरीके से चेंज करके मही के मह में जैसा जो यात्री कहते हैं कि मुझे इस माम में ट्रेवल करना है वो फॉर्स तरीके से भराया गया था इसमें चार मुकत में अभी तक दर्ज हुए है और इसमें जो है एक ट्रेवल एजेंट्स जो आपका विशी राज करके है जो लीजेंड इंडिया हॉलिडेज राम में गिरफतार कर दिया है पुलिस ने शिराब और तसक्री में इस्तमाल वाहन को कबज में ले लिया आरूपी के खिलाब पुलिस ने मुकदमा दरकर अपनी जाज शुरू कर दी है पिस जिख्षु आईपेस और रायवाला थारा प्रभारी जितिन चौधरी ने बताया कि म मौसम विभांग ने चारधा मयात्रा के मार्ग के परवर्तिय जिलो में शुकरवार के लिए बारिश का यलो अलट जारी किया मौसम विहान केंद्र देरदून के निदेशक डॉक्र विकरम सिंग ने बारिश का यलो अलट जारी करते वे चारधा मयात्रा में आ रहे लोगो सिफ शेशकर सेतरक्ता बरतने की अपील की विकरंसिंग ने कहा शुकरवार कुको जगाउब और उलवस्टी के साथ ही तेज बोचहारे पर सकती है इसे गोदेरों में अचानक पानी बढ़ सकता है इसमें सतरक्ता बरतने की जरुत है उन्होंने लोगों को सतर करते वे कहा कि चारधाम यातर पर जा रही है तो बारिश या उलवस्टी के समय सुरक्षे स्थान पर रुख जाए कि दार्ना धाम एक बार फिर पालेट की सूचबू से बड़ा हासा होने से बच गया कि दार्ना धाम के लिए उडान भर रहे क्रिस्टल एविएशन हेलिकॉप्टर की शुरुगार सुभा साथ बचकर अपात लेंडिंग करनी पड़ी से इसे के दार्ना धाम के लिए उडान भर रहे हलिकॉप्टर में कुछ तक्निकी खरावी आने की कारण सेसी हलिपेट से शिकेदाना धाम क्यों जा रहा था कि अचाना केस्ट्रेल एविएशन हलिकॉप्टर में कुछ तक्निकी खराबी आ गए तक्निकी समस्य की वजों से साथ बज़े ये लेंडिंग करनी पड़ी पालेट कलपेश के अनुसार सभी आत्री सुरक्षित तक्निकल समय की खराब जो पालेट में सुईबूद करते हैं कि दाना धालेट से कोड़ा ही पहले उसको लाइन करा दिया उप्तर में जितने की पैसेंजर्स ते वो सभी सेफ हैं और सभी तर्शन की वे चलेगी रहें हैं रैबरेली जगतपुर कजबे के मनुहर गंजगाओं में हिरन की बच्चे को कुते दुड़ा दुड़ा कर काट रहे थे ग्राम्लों ने बचाए हिरन का बच्चा घाय हो गया ग्राम्लों ने जब इसके सुष्णा वंदारोगा प्रदीप सिंग को दी तो उन्होंने कहा कि ट्रेन की चपेट में आने से रॉक्ष्ण पुत रामसेव को उन्हों पर 20 साल निवासी बवरिया की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई योग की मौसे परीजिनों में को नाम मचा हुआ है स्थानी लोगों की सुचना पर पहुंची पुलिस निशब को कबजे में लेकार प चुनाव को महज एक दिन का वक्त रहे गया है और दूसे तरह भीशन गर्मी पढ़ रही है से मदान केंटर पर मदाताओं के लिए चुनाव आयों की तरह से विशेश इंतर्जाम की दिशा निर्देश दिये गए वैस दिले के डियाम डॉक्टर किनिस सिंग ने चुनाव क को धूब से बचने के लिए अनिक अंतर्जाम के साथ साथ वोटिंग सेंटर पर कुलर भी लगाये गए हैं और इसके अलावा पानी का अंतर्जाम भी किया गया ताकि किसी वद्दाताओं को किसी तरह की कोई परिशानी ना हो उन्होंने पूरी जानकारे देते हैं पूरे आकड़े बताए कि इस पश्यमी दिली लोकसफा सीट पर कुछ बदाताओं के संक्या कितनी है उसे महिलाय मोटों के संक्या कितनी है इसके साथ ही वोटों के संक्या के बारे में बताया साथ ही नए वोटों जो इस बार जो रहे हैं उन्हें के आकड़े भी दिये गए उन्ह चुनाव की तैयारी के लगग 2 महीने पहले से हम लोगों ने तैयारिया शुरू की हुई है जब से एलेक्शन अनाॉंस हुए थे तो कुछ कुछ activities हैं जो इलेक्शन के अनौजमेंट से ही शुरू आत होती है कुछ-कुछ activities ऐसी हैं जो निर्देशों का पालन किया जा रहा है के इंदर के लिए रवाना हो रही है आज जाएए आपकी डीटी कर जाएगी इसकर हम कों कर देंगे कों नहीं कर तक्माल हमको फिर यहाँ आपको पिर टीटी मिल गारा बदायों के अलगलग थानशित्रों में इरिक्षा को बुक कर आकर रास्ते में चालक को कोल ड्रिंक में नशीला पदार देकर उन्हें बेहोश करके इरिक्षा मुबाइल पैसे चोरी लूट कर ले जाने वाली कई घटनाय सामें आ रही थी जिसमें कुछ चालक काफी समय तक बेहोशी के अवस्ता में रहे इन घटनाओं की घटनाओं के नावरण के लिए जर्पत के एसोजी टीम के सासा थानों की कई पोलिस टीमों का गठन कर अवश्चक दिशा निर्देश दिए गए हैं इन टीमों द्वारा नियंतर कर्चित प्यास करते वे बदाईयों पोलिस महत्तकुन सफलता प्राप्त कर रही है आज इक्ष्रब रामत किये गए हैं तीन शातिर अप्राधी कि रफ्तार किये गए है कि तीन रिक्षा चालकों को टार्गेट करके उनके रिक्षा को चोरी किया जा रहा है उनको नुशली दवा चिला पिला करके जब तीन चाल जिला से सूचना प्राप्त हुई तो एस उजी की टीम को लगाया गया और उनके द्वारा अंततों गत्वा सिविल लाइन की टीम क चुका है बाकी लोगों का नहीं है इस ग्याइंग में दो विक्ति जो हैं उनका तो काम यह था कि वह एक्षा को हैर करते थे और किसी सुन सांट जगा पर लेया करके राइबरी में जिले का राणा बीनी माधव सिंग जिला अस्पताल बाहर से देखने में जितना चाक चौ भाग से होता हुआ पैथलोजी अल्रसाउंड अने कबरों तक पहुंचा अस्पताल करमचारी जल भराव को देखते वे भी नजर आए लगभग आदे घंटे बाद किसी तरह पाइप से निकल रहे पानी को बन किया गया और अनन्फानन में अस्पताल करमचारी द्वारा प और इसे के साथ तिलाल कबरों में इतना ही आप बनी रहे न्यूस वर्ग इंडिया के साथ